AWANEESH tutorial brand channel में आपका एक बार फिर से स्वागत है। देखिए, हम लोग क्लास टेंथ का जो है इलेक्ट्रिसिटी चैप्टर मौके पर पढ़ रहे हैं और थ्योरी पढ़ा दी गई है एक चैप्टर की और उसका न्यूमेरिकल हम लोग मौके पर सॉल्व कर रहे हैं। न्यूमेरिकल का आज आठवां दिन है। प्रत्येक वीडियो में दो दो तीन तीन न्यूमेरिकल हैं। तो चलिए आज आठवां दिन है, ठीक है, डे एट। और ये चैनल पर नए हैं तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, ज़्यादा से ज़्यादा लाइक शेयर एंड कमेंट करिए। और इसके अलावा आपको अगर पूरा वीडियो देखना है तो इलेक्ट्रिसिटी चैप्टर के प्लेलिस्ट की जो लिंक है वो आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगी। अगर नोट्स फाइंड करना चाहते हैं तो डिस्क्रिप्शन में टेलीग्राम चैनल की लिंक आपको दे देते हैं, वहाँ से भी आप टेलीग्राम चैनल को सब्सक्राइब करके नोट्स फाइंड कर सकते हैं। ठीक, तो चलिए ज़्यादा समय न लेते हुए हम लोग जो है इलेक्ट्रिसिटी चैप्टर का नेक्स्ट न्यूमेरिकल देखते हैं। चलिए, क्वेश्चन है कि संलग्न परिपथ संलग्न परिपथ में ए व बी में ए व बी के बीच तुल्य प्रतिरोध तुल्य प्रतिरोध ज्ञात कीजिए। ठीक है, ये क्वेश्चन। अब परिपथ क्या दिया है उसको हम लोग देखते हैं। ए है, बी है, सी है। ठीक, तो ये है आपको दिया गया परिपथ। हमें ए व बी के बीच वैद्युत प्रतिरोध की गणना करनी है। इनके resistance भी आपको दिए हैं, वन ओम, इसका भी वन ओम, इसका टू ओम। ठीक, तो आपको एक चीज बताए हैं, जैसे कि देखिए परिपथ आपके सामने, अब इसमें कौन श्रेणी क्रम में है कौन समांतर क्रम में है, इसके लिए हम लोग क्या करते हैं, हमने कहा कि इसी को बैटरी से आप कनेक्ट कर लीजिए। चलिए वैसे आपको समझा देते हैं। अगर इसको यहां से बैटरी से कनेक्ट करते हैं, देखिए ऐसे, सपोज that, अभी मिटा देंगे इसको, तो ये प्लस हुआ ये माइनस हुआ, धारा हमेशा धन सिरे से चली। अब देखिए जब यहाँ ए पर आएगी, ए पर दो पार्ट में बढ़ जा रही है, ऐसे निकलेगी, इस पार्ट वाली जो धारा है इसमें जाएगी, वही इसमें भी जाएगी, लेकिन ये इधर, इसका मतलब वन ओम और वन ओम के तार जो है ये किस क्रम में हुए, श्रेणी क्रम में, ठीक है ना। तो हम लिखेंगे सॉल्यूशन इसका, वन ओम तथा वन ओम के तार श्रेणी क्रम में श्रेणी क्रम में संयोजित हैं। अतः इसके लिए तुल्य प्रतिरोध आप are dash मान लीजिए, क्योंकि अभी केवल दो तार का आप तुल्य प्रतिरोध फाइंड करेंगे, तो इसको आप are dash मान लीजिए। तो श्रेणी क्रम में तुल्य प्रतिरोध आर की वैल्यू क्या होती है, R equal R one plus R two plus R three, जितने तार हों उनको आप जोड़ लेते हैं मीन्स, ठीक। तो यहां हम लिख सकते हैं वन प्लस वन या R dash equal to ohm. तो ये इतने का केवल निकला। अब ये दो ओम जो है, इस दो ओम के क्या होगा, समांतर क्रम में, चूंकि यहां धारा दो भाग में बट गई है, ठीक, श्रेणी क्रम में धारा समान होती है और समांतर में धारा बट जाती है। फिर लिखेंगे अतः are dash तथा दो ओम के तार समांतर क्रम में हैं, इसलिए अब यही फाइनल आंसर भी होगा, तुल्य प्रतिरोध आर बराबर, अब तुल्य प्रतिरोध आर, तो समांतर क्रम में तुल्य प्रतिरोध का फार्मूला क्या होता है, one upon R equal one upon R one plus one upon R two. Value put up करनी है, या वन अपान आर इक्वल, तो जो आर वन है इसी को आप are dash, यही वैल्यू पुटअप कर दीजिए, तो यहाँ आ जाएगा दो, क्योंकि आप निकाल चुके हैं are dash की वैल्यू दो ओम, और ये दो ओम ये है एक बटे दो, यह सॉल्व कर लीजिए, वन अपान आर इक्वल, हर समान हो तो शायद एक बटे डायरेक्ट जोड़ सकते हैं, एक बटा दो तो एक बटा दो मीन्स दो बटे दो, ठीक, या वन अपान आर इक्वल एक बटे एक, या आर इक्वल वन ओम, ठीक है। तो फाइनल आंसर आप फाइंड कर चुके हैं। आप मर्जी कहे तो ऐसे लिख दीजिए, क्योंकि जो प्रश्न किया हो उसका उत्तर देना जरूरी होता है। लिखिए, अतः ए व बी के बीच तुल्य प्रतिरोध एक ओम होगा। ठीक, ये फाइनल आंसर है। कोई दिक्कत? चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। इसमें आपको बस यही पहचान लिए अगर कि किस क्रम में तार जुड़े हैं, क्योंकि परिपथ वाले क्वेश्चन ज़्यादा पूछे जाते हैं, उसमें कंफ्यूजन हो जाती है कि श्रेणी में जुड़ा है कि समांतर क्रम में जुड़ा है। ठीक, अगर आप संयोजन पहचान लें तो दिक्कत नहीं होगी। ठीक है, चलिए नेक्स्ट देखते हैं।
इसमें भी वैसे संलग्न परिपथ में ए व बी के बीच तुल्य प्रतिरोध ज्ञात कीजिए। अब सर्किट बनाई जाए, इसकी सर्किट है, ठीक, ये सर्किट है और इसमें जो तार दिए गए हैं ये आपका ए सिरा है, बी सिरा है, ये नाइन ओम है और दो तीन चार, ये दो ओम का है, ये तीन ओम का है, ये चार ओम का तार। ठीक, तो परिपथ आपके सामने है कि संलग्न परिपथ में ए व बी के बीच जो है आपको, ठीक है, संलग्न परिपथ में ए व बी के बीच तुल्य प्रतिरोध आपको ज्ञात करना है। और एक तार नौ ओम का है, दूसरा दो ओम, तीन ओम, चार ओम, तीन तार हैं, इनके लिए आपको निकालना है। तो वही तरीका ए और बी को जो है, ए और बी को बैटरी से कनेक्ट करिए, तो यहाँ ए में जब धारा जाएगी तो एक इधर बह जाएगी, एक इधर, दो पार्ट में यहाँ धारा बटेगी, तो ये तो इकलौता हो गया। लेकिन ये तार में जो धारा आ रही है इसमें जितना होगा उतना इसमें, उतना इसमें। तो लिख सकते हैं सॉल्यूशन दो ओम, तीन ओम तथा चार ओम के तार किस क्रम में है, श्रेणी क्रम में के तार श्रेणी क्रम में है। ठीक, जब श्रेणी क्रम में है तो इनका तुल्य प्रतिरोध, चलिए are dash ले लीजिए, R dash equal R one plus R two plus R three, तो two plus three plus four means nine ohm. ठीक, श्रेणी क्रम में तुल्य प्रतिरोध कितना होता है? ठीक, श्रेणी क्रम में तुल्य प्रतिरोध कितना होगा? नौ ओम होगा, क्योंकि R equal R one plus R two plus R three. अब यह नौ ओम और यह नौ ओम दोनों जो है किस क्रम में होंगे? समांतर क्रम में। तो लिखेंगे are dash तथा नौ ओम समांतर क्रम में है, समांतर क्रम में है, इसलिए फार्मूला समांतर क्रम का क्या होता है? One upon R equal one upon R one plus one upon R two. ठीक है, ऐसे वैल्यू रख दीजिए, one upon R equal one upon R dash ले लीजिए आर वन को, और प्लस वन अपान नाइन या one upon R equal R dash की भी वैल्यू नाइन आप निकाले हैं, वन अपान नाइन या one upon R equal two upon nine, तिरछा गुणा कर दीजिए, R equal nine upon two या R equal four point five ohm. कोई दिक्कत? तो अतः लिख सकते हैं कि ए व बी के बीच तुल्य प्रतिरोध चार दशमलव पांच ओम है। अतः ए व बी के बीच तुल्य प्रतिरोध चार दशमलव पांच ओम होगा। ठीक, तो ये रहा फाइनल आंसर।
नेक्स्ट वीडियो में फिर हम लोग जो है नया क्वेश्चन देखेंगे। ये बहुत इंपॉर्टेंट numerical है। प्लीज़ अगर चैनल पर नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, ज़्यादा से ज़्यादा लाइक शेयर एंड कमेंट करिए। पुराने हैं तो लाइक शेयर कमेंट करने में ना कोताही बरते भाई, आपके लिए कुछ करना है तो आप भी मेरे लिए थोड़ा सा प्रयास करिए। ठीक, जितने numerical करा दे रहे हैं इससे ज़्यादा आपको बोर्ड परीक्षा में नहीं पूछे जाएंगे क्वेश्चन, ठीक, इन्हीं से रिलेटेड रहेंगे। धन्यवाद।